जैसी किष्णा बच्चों, आज हम लोग कक्षा तीन में परियावरन विश्य के अंदर पाठ संख्या बारा हमारे गौरव फर्स्ट का अध्यन आज हम लोग करेंगे कौन सा पाठ है बारवा हमारे गौरव फर्स्ट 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 हमा जो हमारे सम्मानन्यों जिनका हम मन से आदर भाव का सम्मान रखते हैं तो उनमें सबसे पहला नाम है नागारजुन ये उनका चित्रा आपको दिखाई दे रहा है प्राचीन भारत में पुराने भारत में नागारजुन एक परसिद रसायन सास्त्री थे ठीक है ना बचो नागारजुन जो हैं वो प्राचीन भारत में एक परसिद रसायन सास्त्री थे ठीक है रसायन सास्त्री मतलब चिकित्सा सेत्र में उनका नाम था ठीक है जनम से ही पर्तिबा साली थे अब जो नागारजुन जी थे नरसायन सास्त्री वे जनम से ही पर्तिबा साली मतलब होशियार थे ठीक है पर्तिबा साली थे क्या थे पर्तिबा साली मतलब उनमें उनमें होशियार पड़ाई के पर्ति विज्ञान के परती उनका ज्ञान गहरा था या उन्होंने उस पर मेहनत की तो ये जनम से ही परतिबा साली थे मलोट बच्पन से ही वो उस्यार थे नागारजुन उनका जनम चत्थीस गड़ अंचल के बालू का ग्राम में हुआ इनका जनम नागारजुन जी का जनम चत्थीस गड़ अंचल के बालू का ग्राम में हुआ है एक गाउं था जिसका नाम था बालू का ग्राम बालू का गाउं में इनका जनम हुआ जो चत्थीस गड़ के अंदर आता है उन्होंने वेद वेदांगों का अध्यन शिग्र ही पूरण कर लिया था नगारजुन ने जो है वेद वेदांगों का अध्यन शिग्र ही पूरण कर लिया था अब वो बच्पन से ओस्यार तो थे ही परतिबा साली थे तो उन्होंने जो है बहुत जल्द ही वेद और वेदांगों का अधियान पूरा कर लिया था ठीक है बच्चों नागारजुन का जनम कहा हुआ था 36 गड के बालु का गाउं में बालु का ग्राम में ठीक है और वे है क्या थे एक परशिद रसाइन सास्त्री थे नागारजुन जो है वो परशिद रसाइन सास्त्री थे इनका जनम जो है 36 गड के बालु का ग्राम में हुआ कालांतर में नागारजुन ने बोध दर्शन का अधियन किया एक समय में उन्होंने बोध दर्शन का भी अधियन किया वे बोध मत में दिक्षित हो गए थे, मतलब बोध मत में वो पूरे दिक्षित, मतलब उस बोध धरम के उन्होंने सारे नियम काईदे अपना लिये थे रसाइन सास्तर के सैत्र में रस हर्दे, नामक ग्रंथ में दातू करम पर कार्य का विवरण मिलता है रसाइन सास्तर के सैत्र में रस हर्दे, नामक ग्रंथ में इनका एक ग्रंथ था रस हर्दे दातू करम पर कार्य का विवरण मिलता है उन्होंने पारे को सोध कर उसका बसम बनाने की विदी भी ग्याद की चिकित्सा के सैत्र में उनका योगदान उले खन्या है उन्होंने इस सैत्र में अनेक ग्रंथ लिखे है नागार्जुन जो हैं चिकित्सा के सैत्र में भी अनेक ग्रंथ लिखे है ठीके बच्चाओं जैशी किष्णा प्राजून जैशी है